बहुत से मरीज़ ऐसे आते हैं डॉक्टर्स की क्लिनिक में दोस्तों, वो कहते हैं कि हमारी सारी रिपोर्ट्स ठीक हैं, हमने बहुत सारी जांचें करा ली, लेकिन हमारा मूड ठीक नहीं रहता है, हमें एनर्जी नहीं आती है, हमारा मसल्स नहीं बन पाते हैं, तो क्या करें। और ऐसे में हम लोग और डॉक्टर्स एक चीज़ मिस कर जाते हैं, टेस्टोस्टेरोन लेवल्स। मर्दों में जो टेस्टोस्टेरोन है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है आपकी सेहत को बनाने के लिए भी और आपके वैवाहिक जीवन को भी मेंटेन रखने के लिए। एक्चुअल में जो टेस्टोस्टेरोन है वो टेस्टिस से बनता है। टेस्टिस जैसे जैसे डेवलप होना शुरू होते हैं, जैसे हम प्यूबर्टी की तरफ जाते हैं तो प्यूबर्टी लाने में भी टेस्टिस का बड़ा रोल है। और जब हम जवानी की स्टेज में होते हैं तो उस वक्त जो टेस्टोस्टेरोन है चरम सीमा पे होता है। और यही वजह है कि जो हमारे मन में उमंगें होती हैं वो भी टेस्टोस्टेरोन के कारण ही होती है। लेकिन 30-35 साल के बाद ये धीरे धीरे टेस्टोस्टेरोन बॉडी में कम होने लगता है और यहीं से ये दिक्कतें शुरू हो जाती हैं। अक्सर लोग कहते हैं कि शादी के बाद वज़न बढ़ गया। एक्चुअल में वो शादी के बाद वज़न इसलिए बढ़ता है क्योंकि जब आप 30-35 साल की उम्र पार करने लगते हैं तो आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होने लगता है। और टेस्टोस्टेरोन का और मोटापे का एक चोली दामन का साथ है, तो जैसे जैसे टेस्टोस्टेरोन कम होता है मोटापा बढ़ने लगता है। जितना ज़्यादा फैट उतना कम टेस्टोस्टेरोन। तो ऐसे कौन-कौन से साइन या सिम्टम्स या लक्षण हैं जो टेस्टोस्टेरोन की कमी से हो जाते हैं? इसमें जो सबसे कॉमन है वो है कि सेक्सुअल डिज़ायर का कम हो जाना, लॉस ऑफ लिबिडो टेस्टोस्टेरोन का लेवल कम होने से हो जाती है। ये बड़ा नुकसान है मर्दों के लिए। erectile dysfunction हो जाता है टेस्टोस्टेरोन के लेवल्स कम होने से। जो मसल्स हैं उनका मास कम हो जाता है, मसल्स बिल्ड नहीं हो पाती। आप मेहनत भी करते हैं तब भी आपके मसल्स बिल्ड नहीं हो पाते हैं। मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा होते हैं, आपको एक थकावट, लो एनर्जी, कंसंट्रेशन नहीं होना, याददाश्त का कमज़ोर हो जाना, ये सारे लक्षण आते हैं। और इसका एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि इससे मरीज़ के बाल भी गिरते हैं। जो पतले बाल हैं, थिन हो जाते हैं बाल और बहुत जल्दी टूटते हैं अगर टेस्टोस्टेरोन का लेवल कम हो किसी आ, मर्द के अंदर। हालांकि टेस्टोस्टेरोन औरतों के अंदर भी थोड़ी सी मात्रा में पाया जाता है और वो थोड़ी सी मात्रा का टेस्टोस्टेरोन औरतों के लिए भी या फीमेल के लिए भी बहुत ज़रूरी है। अगर वो कम होगा या ज़्यादा होगा तो वहाँ पे भी बीमारियाँ डेवलप हो सकती हैं। लेकिन आज हम बात करते हैं कि मर्दों पे इस बीमारी के क्या इफ़ेक्ट पड़ते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हमने लिस्ट की, ये सारे लक्षण उन मरीज़ों को आते हैं, उनकी बाकी सारी रिपोर्ट्स ठीक आती हैं, सब कुछ उन्हें ठीक लगता है कि यार सब कुछ ठीक है, लेकिन ये सारे लक्षण क्यों आ रहे हैं। तो ये चीज़ टेस्टोस्टेरोन का लेवल जांच करा लेना बहुत ज़रूरी है, ये देखने के लिए कि कहीं हमारे अंदर टेस्टोस्टेरोन की कमी तो नहीं है। सवाल उठता है कि क्या इसको हम ठीक कर सकते हैं, क्या कोई तरीका है इसको नेचुरली हम ठीक कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, या कोई दवाई लेने की ज़रूरत पड़ेगी या कोई सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत पड़ेगी। तो एक्चुअल में टेस्टोस्टेरोन के इंजेक्शन्स भी आते हैं। तो ऐसे मरीज़ जिनके टेस्टिकल्स छोटे हैं, गोनेड्स से बन ही नहीं रहा टेस्टोस्टेरोन, या टेस्टिस में किसी वजह से, किसी बीमारी की वजह से या तो उन्होंने काम करना बंद कर दिया या वहाँ पे चोट लगी थी, तो उस हालत में तो हमें बाहर से सप्लीमेंट के तौर पे टेस्टोस्टेरोन देना पड़ेगा। लेकिन जिनके टेस्टिकल्स ठीक हैं और एज के लिहाज से या उनके लिथार्जिक जीवन यापन के कारण अगर टेस्टोस्टेरोन लेवल्स कम हो गए हैं या मोटापे के कारण टेस्टोस्टेरोन लेवल कम हो गए तो उनको नेचुरली आप अपने आप ठीक कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं और फिर से आप अपने नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं। सबसे बड़ा जो रोल बनता है वो होता है कि आप अगर वेट कम कर लेते हैं, क्योंकि वेट का और इसका सीधा सीधा संबंध है, तो जैसे ही आप अपना वज़न कम करते हैं तो टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ने लगता है। और क्योंकि वज़न करने के लिए आपको एक्सरसाइज करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, आपको डाइट कंट्रोल करना पड़ेगा, तो ये भी बहुत बड़ा फैक्टर होता है। आप अगर बहुत मेहनत का काम करते हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं दिन भर, उनके अंदर टेस्टोस्टेरोन का लेवल इवन काफ़ी बड़ी एज तक भी मेंटेन रहता है। और अगर आपकी डाइटरी हैबिट्स अच्छी हैं, आप अच्छा खाते हैं, आप हरी सब्जियां ज़्यादा खाते हैं, आपके खाने में प्रोटीन ज़्यादा है और कार्बोहाइड्रेट नहीं है, तो आप कीटो डाइट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कीटो डाइट वो होती है कि जिसमें कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल नहीं होता है, हाँ उसमें आपका प्रोटीन होता है और फैट होता है। तो आप चिकना भी खाते हैं, प्रोटीन भी खाते हैं, लेकिन मीठा बिल्कुल नहीं खाते हैं। तो मीठा बहुत नुकसान करता है, टेस्टोस्टेरोन के लेवल को कम करता है। इसलिए आपने देखा होगा कि डायबिटिक लोगों में जो लिबिडो है या जो सेक्स की डिज़ायर है वो कम हो जाती है, उसका यही कारण है। उसके अलावा आप अंकुरित दालें खाएं, हरी सब्जियां खाएं, वो साफ़ सुथरा भोजन खाएं, बाहर के जंक मसालेदार भोजन बिल्कुल ना करें, तो आप अपने आप ही अपने टेस्टोस्टेरोन के लेवल्स को अप कर सकते हैं। नींद का बहुत बड़ा रोल है। अगर आप पूरी आठ घंटे की नींद लेते हैं और आप खुश रहते हैं, आप बिल्कुल मस्त मौला आदमी हैं, तो आपका टेस्टोस्टेरोन के लेवल्स अच्छे होंगे। लेकिन आप दुखी हैं, छोटी छोटी बातों पे दुखी हो जाते हैं या आप बहुत चिंतित रहते हैं, तो आपका टेस्टोस्टेरोन का लेवल धीरे धीरे कम होने लगता है और ये फर्दर डिप्रेशन को बढ़ा सकता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या क्या उसकी कुछ दवाइयाँ भी हैं। तो एक हमने कहा टेस्टोस्टेरोन, अंग्रेज़ी कुछ दवाइयाँ भी होती हैं, लेकिन मैं उनके बारे में बात नहीं करूँगा। मैं आपको नेचुरली जो आपके किचन में कुछ दवाइयाँ अवेलेबल होती हैं उनके बारे में बता देता हूँ कि वो कौन कौन सी दवाइयाँ हैं। सबसे पहली दवाई है दोस्तों अश्वगंधा, जिसको असगंध के नाम से भी जानते हैं। असगंध का इस्तेमाल टेस्टोस्टेरोन के लेवल्स में scientific स्टडीज़ कहती हैं बहुत अच्छा इसका रोल देखा गया है। उसके साथ दूसरी दवाई है, आपके पैर में कांटा चुभता है बहुत बार, बड़ा तकलीफ़ होती है, बट ये दवाई बड़े काम की है, जिसको गोखरू के नाम से जानते हैं। गोखरू का बहुत बड़ा रोल है, लेकिन इसको आप डॉक्टर की सलाह से इस दवाइयों को लें, अपने आप से इन दवाइयों को ना लें। उसके अलावा आपके किचन की कुछ चीज़ें जैसे हींग का बहुत बड़ा रोल है, बहुत अच्छा असर डालती है टेस्टोस्टेरोन को प्रोड्यूस करने में और उनको बढ़ाने में टेस्टोस्टेरोन का लेवल। उसके अलावा अदरक एक बहुत अच्छी बूटी है, किचन का मसाला है। एक तो ये टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाता है, उसके अलावा ये एंटी कैंसर के तौर पे भी काम करता है। तो इवन जो कैंसरियस सेल्स हैं उनको हटा देता है या उनको कैंसरियस सेल्स में डेवलप होने से रोक लेता है। तो बहुत अच्छे इफ़ेक्ट्स आते हैं कैंसर के। तो आप अपने खाने में हींग का और अदरक का इस्तेमाल बढ़ा दें। उसके अलावा जिंक के कुछ सप्लीमेंट यूज़ करें, बहुत ज़्यादा नहीं, लिमिटेड, डॉक्टर की सलाह पे। ये भी आपके testosterone के लेवल्स को मेंटेन करने में मदद करता है। रेगुलर एक्सरसाइज करें, जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करेंगे, और अगर आप धूप में बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं तो फिर आपके testosterone के लेवल्स बहुत जल्दी बढ़ जाएंगे, क्योंकि विटामिन डी थ्री जितना अच्छा होता है testosterone के लेवल्स उतने ही अच्छे होते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी भरा रहा होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.